नमस्कार, आप देख रहे हैं दिल्ली ग्लो न्यूज। आपके साथ मैं हूं कल्याणी। शुरुआत करते हैं आज की खास खबरों से।
गुलामान अशरफ वेलफेयर सोसाइटी के तत्वावधान में अध्यक्ष मौलाना सैयद नूर मियां अशरफी के नेतृत्व में शोहादा ए कर्बला की याद में रक्तदान शिविर का आयोजन उमेद हॉस्पिटल स्थित ब्लड बैंक में आयोजित किया गया, जिसमें 109 यूनिट एकत्रित हुआ। शिविर में रक्तदाताओं ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। सोसाइटी द्वारा रक्तदाताओं को सर्टिफिकेट भेंट कर उनकी हौसला अफजाई की गई। उपाध्यक्ष मुख्तार अनीस चिश्ती ने बताया कि शिविर का आगाज दुआओं के साथ किया गया। मुख्य अतिथि उमेद अस्पताल के अधीक्षक मोहम्मद अफजल हकीम, हजरत मौलाना बरकत अशरफी, मौलाना फुरकान, पार्षद शेर मोहम्मद के मोहम्मद सिराज नूरी, नूरी इंटरनेशनल स्कूल, पार्षद वसीम मामा मौजूद रहे। सचिव अशरफ हुसैन ने बताया कि शिविर में एकत्रित हुआ 109 यूनिट प्रत्येक रक्तदाताओं को सिपास नामा देकर आभार प्रकट किया। ब्लड बैंक से जुड़े हुए लोगों ने शिविर में शामिल होकर अपनी उपस्थिति महसूस कराई। सोसाइटी के अध्यक्ष ने बताया कि रक्तदान शिविर के आयोजन में लोगों ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। रक्तदान महादान है जो किसी की जिंदगी बचाकर परिवार को खुशियां दे सकता है।